नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel legal Sahaayta में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि वो क्या बहुत बड़ी गलती है जो आप अक्सर Hotel बुक करते समय करते हैं या Hotel में जाने के बाद करते हैं, जिससे कि आपको एक बहुत बड़ी परेशानी में आप फंस सकते हैं। दोस्तों, अक्सर ऐसा देखा गया है कि आजकल ऑनलाइन Hotel बुकिंग जैसे कि OYO होटल्स, treebo के थ्रू या और भी कई ऐसी ऑनलाइन साइट्स हैं जो कि आपको अकोमोडेशंस अलग-अलग सिटीज़ में प्रोवाइड कराती हैं, उसमें आप इजीली जाके अपनी बुकिंग कर सकते हैं। पर दोस्तों, समटाइम्स कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है जो आपको एक बहुत बड़े ट्रबल में डाल सकती है और आपको उसमें जेल तक की हवा खानी पड़ सकती है। दोस्तों, अब आपको लग रहा होगा कि वो ऐसी क्या चीज़ है जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जिससे कि आप एक बहुत बड़ी परेशानी में फंस सकते हैं अगर आप Hotel के अंदर जाने के बाद वो गलती को करते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, लाइक कीजिए और जितना हो सके दोस्तों हमारे इस वीडियो को आप आगे शेयर कीजिए। तो दोस्तों, आइए बढ़ते हैं कि वो ऐसी क्या बात है, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है जिससे कि आप एक बहुत बड़ी परेशानी में आने बच सकते हैं जब आप एक Hotel के अंदर रूम बुक करते हैं। तो दोस्तों, आइए डिस्कस करते हैं वीडियो को। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा जो मैं आपको बताना, बताने जा रहा हूँ कि वो ऐसी क्या चीज़ है जिसको कि अगर आप ध्यान में नहीं रखते हैं या वो गलती जो आप करते हैं जिससे कि आपको जेल की हवा तक खानी पड़ सकती है। और दोस्तों आइए मैं बताता हूँ कि वो इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। दोस्तों, अक्सर ऐसा, ऐसा होता है कि आप आजकल ऑनलाइन Hotel जो है बुकिंग करते हैं अपने लैपटॉप के थ्रू, मोबाइल ऐप के थ्रू। दोस्तों, एक बड़ा ही ट्रेंड चल चुका है आजकल youngsters के अंदर कि Hotel रूम में जाके वो लोग पार्टी करते हैं, एंजॉय करते हैं और इस तरीके से वो जो है अपनी फैमिली से अपनी आइडेंटिटी को या अपनी बातों को छुपा के इस तरीके से सीक्रेट प्लेस पे जाना पसंद करते हैं। लेकिन दोस्तों, जब, जब भी वो ऐसा करते हैं तो उनको एक चीज़ का बहुत ही ज़्यादा अंदर से डर लगता है कि यदि वो अपनी असली आइडेंटिटी को वहाँ पे डिस्क्लोज़ करेंगे और कल को अगर उनकी फैमिली को पता चल जाता है तो ऐसे में उनकी फैमिली उनको गुस्सा करेगी या मारेगी पीटेगी या उनके, उनको जो है परेशानी फैमिली की तरफ से झेलनी पड़ सकती है। लेकिन दोस्तों, इस चीज़ की, इस सोच के चलते एक बहुत ही बड़ी गलती आज की डेट में जो है youngsters कर देते हैं। दोस्तों, जब भी कोई भी youngster OYO Hotel या किसी भी तरीके के ऑनलाइन Hotel पोर्टल या किसी भी Hotel में अगर वो जाता है तो उसको एक चीज़ का खासा ध्यान रखना है कि वह अपनी आइडेंटिटी को ना छुपाए। अक्सर ऐसा देखा गया है कि youngsters फर्जी आधार कार्ड बना के, फर्जी पैन कार्ड बना के अपनी आईडी पे अपना नाम, अपने नाम की जगह किसी और नाम को उसके ऊपर छाप देते हैं या एक तरीके से कहेंगे उसको फोर्ज कर देते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर किसी का नाम कृष्ण है तो वो अपने उसमें किसी का नाम धर्मेंद्र लिखकर और Hotel में एंट्री पाने की कोशिश करता है।
दोस्तों ऐसा होता है शुरुआती तौर पर तो Hotel को भी नहीं पता चलेगा कि आप धर्मेंद्र हैं या नहीं हैं, और वो आपकी उस आईडी को ले लेंगे, आपके सिग्नेचर करा लेंगे, आपका मोबाइल नंबर नोट कर लेंगे, आपका एड्रेस नोट कर लेंगे और दोस्तों वो आपकी एक परमानेंट एंट्री वहाँ पे बन जाती है। आपको ऐसा लगेगा कि अगर आप ऐसा करते हैं तो इसमें गलत क्या है और आप किस तरीके से इसमें फंसेंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कहीं पे भी पुलिस वेरिफिकेशन होती है, अगर कोई भी पुलिस किसी भी वारदात की अगर इन्वेस्टिगेशन कर रही है और अगर उसको यह पता चलता है ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन कि इस Hotel में कोई आदमी बिना किसी अपनी आइडेंटिटी छुपा के रह रहा था या उसने फोर्ज जो है डॉक्यूमेंट वहाँ पर forge Aadhaar card, forge PAN card या फोर्ज वोटर आईडी कार्ड दे के यहाँ पे एंट्री ली है, तो दोस्तों ऐसे में आपके खिलाफ forgery की धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज हो सकता है। दोस्तों अक्सर ऐसा देखा गया है कि आजकल जो youngsters हैं, बॉय हैं, गर्ल हैं, वो 18 के अबव हैं, तो ऐसे में वो जो है Hotel के अंदर जाके रूम ले सकते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि उनको सबसे बड़ी आइडेंटिटी क्राइसिस होती है कि हमारी ये आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं होनी चाहिए। ऐसे में दोस्तों कल को उनके खिलाफ अगर कोई कार्रवाई भी होती है, अगर Hotel के अंदर कोई भी रेड होती है, समटाइम्स ऐसा देखा गया है कि कुछ होटल्स के मालिकों की मिली भगत से या पुलिस की मिली भगत से परेशान किया जाता है कपल्स को पैसे एक्सटॉर्ट करने के लिए उनसे, और उनकी रेड करी जाती है और पता चलता है कि उनको Hotel में जो है पुलिस ने पकड़ लिया, फिर पुलिस उनकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करती है। दोस्तों अगर आप 18 से ऊपर हैं और एक अच्छे एक रेपुटेड Hotel के अंदर अगर आप रह रहे हैं तो ऐसे में कोई भी परेशानी नहीं होती है। पर परेशानी कब आती है? जब आप अपनी आइडेंटिटी को छुपाते हैं और जब पुलिस को पता चलता है कि आपने एक फ़र्जी दस्तावेज़ देकर फर्जी वोटर आईडी, आधार कार्ड या किसी भी तरीके का कोई भी ऐसा सरकारी डॉक्यूमेंट जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस को आपने फोर्ज करके उसमें OYO Hotel में दिया है, तो ऐसे में दोस्तों आपके खिलाफ एक दूसरी कार्रवाई हो जाती है जिसे कहते हैं forgery की धोखाधड़ी की कार्रवाई। और इसमें दोस्तों आपको जेल की सज़ा भी या जेल की हवा भी जो है आपको दोस्तों जो है झेलनी पड़ सकती है। तो दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, इस बहुत ही इंपॉर्टेंट लीगल टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ कि अगर आप एक youngsters हैं, और ये स्पेशली ये वीडियो दोस्तों youngsters के लिए मैंने बनाया है क्योंकि दोस्तों youngsters एक बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं कि वो अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस उनको होता है, आइडेंटिटी की प्रॉब्लम उनको होती है, उन्हें डर लगता है कि उनकी बातें डिस्क्लोज ना हो जाएँ। तो दोस्तों ये मिस्टेक आप कभी नहीं करेंगे कि जब भी आप किसी भी Hotel में जाते हैं, चाहे वो OYO Hotel है चाहे वो कोई और Hotel है, तो ऐसे में आप जो है कभी भी अपनी आइडेंटिटी को नहीं छुपाएंगे और वहाँ पर सच के साथ काम करेंगे और आप वहाँ पे अपनी सही आईडी देंगे, तो आप कभी भी प्रॉब्लम में नहीं फंस सकते हैं। तो दोस्तों thanks हमारे साथ जुड़े रखने के लिए। इस तरह की लीगल टिप्स के लिए दोस्तों आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी वीडियोस को दोस्तों शेयर कर सकते हैं और आप कमेंट कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।